Hello friends, welcome back to mind map literature. और पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि अमेरिका का राइज कैसे हुआ, कैसे ब्रिटिशर्स ने यहाँ पे कॉलोनीज़ बनाई और धीरे धीरे कॉलोनीज एक्सपेंड हुई। और ये भी पढ़ा था कि EARLY AMERICAN literature कितने टाइप के हुए। और आज हम पढ़ेंगे EARLY AMERICAN writers के बारे में, जो अमेरिका में स्टार्टिंग में जिन राइटर्स ने लिखा, हम उनके बारे में आज स्टडी करेंगे। तो कौन-कौन से राइटर अर्ली अमेरिकन हिस्ट्री में इम्पोर्टेंट हैं, उनके बारे में हम पढ़ते हैं। जैसा कि मैंने पिछले लेक्चर में भी बताया था, जो लोग भी पिलग्रिम्स अमेरिका आए थे वो या तो इकोनॉमिकल फ्रीडम के लिए आए थे या रिलीजियस फ्रीडम के लिए आए थे। और जितने भी लोग रिलीजियस फ्रीडम के लिए आए थे वो मेजॉरिटी में प्रोटेस्टेंट थे या प्यूरिटन्स थे। अब इन्हीं में से एक लेडी का नाम था एने ब्रैडस्ट्रीट, जो
जॉन विनथ्रॉप्स के साथ मैसाचुसेट्स बे कॉलोनी आई थी। एनी ब्रैडस्ट्रीट जो थी वो इंग्लैंड की एक वेल टू do family से बिलोंग करती थी, लेकिन जैसे ही वो अमेरिका आई तो यहाँ इन्हें बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा, क्योंकि जब हम अपने बसे बसाए घर से कहीं दूसरी जगह रहने जाते हैं तो हमें बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है और यही समस्याएँ एनी ब्रैडस्ट्रीट को भी हुई। एनी ब्रैडस्ट्रीट एक मेंबर थी John Winthrop's Massachusetts Bay colony की। एक डिसेंटर थी लेकिन सेपरेटिस्ट नहीं थी। मतलब ये चर्च ऑफ इंग्लैंड को प्यूरिफाई करना चाहती थी लेकिन चर्च ऑफ इंग्लैंड से अलग नहीं होना चाहती थी। ब्रैडस्ट्रीट एक वेल्दी फैमिली से बिलोंग करती थी तो इन्हें एजुकेशन मिली जो उस टाइम की बहुत सी गर्ल्स को नहीं मिल पाती थी। जब ब्रैडस्ट्रीट अमेरिका आई तो इन्हें बहुत से हार्डशिप और लेबर को फेस करना पड़ा, लेकिन इनका फेथ गॉड और प्यूरिटन बिलीफ्स पर अलग नहीं हुआ। इन्होंने बहुत सारी पोएम्स लिखी हैं जैसे to my dear and loving husband, a dialogue between old England and new. इस पोएम में ओल्ड इंग्लैंड और न्यू इंग्लैंड दो कैरेक्टर हैं जो आपस में बात कर रहे हैं और अपने अपने बारे में डिस्कस कर रहे हैं कि तुम्हारे में क्या कमी है, मेरे में क्या कमी है, तुम्हारे में क्या अच्छाई है, वगैरह वगैरह। इनकी और भी पोएम्स हैं जैसे the tenth muse lady spring up in America, several poems compiled with great variety of wit and learning, upon the burning of our house tenth July 1666, in memory of my dear grandchild Elizabeth Bradstreet and many more. इनकी पोएम्स में इनकी फैमिली के लिए इनका प्यार और प्यूरिटन बिलीव्स पर इनका भरोसा हमेशा दिखता था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट राइटर हैं फिलिस व्हीटली। एक वेल्दी टेलर थे जिनका नाम था जॉन व्हीटली। उन्होंने एक ब्लैक स्लेव लड़की को खरीदा जिसका नाम उन्होंने रखा फिलिस व्हीटली। लेकिन जॉन व्हीटली ने कभी इनको स्लेव के जैसे नहीं रखा, इनको अपनी बच्ची की तरह परवरिश दी और एजुकेशन दी। इसीलिए ये फिलिस व्हीटली बहुत छोटी उम्र से राइटिंग और रीडिंग करने लगी थी। इन्होंने कुछ पोएम्स लिखी हैं जैसे on the death of reverend mister George Whitefield 1770, poems on various subject religious and moral 1773, on being brought from Africa to America. इन्होंने अपने पोएम्स के माध्यम से ब्लैक अमेरिकन अफ्रीकन्स की जो दर्द होता है, जो हार्डशिप होती है, उसको बयां किया है। कैसे उनको अफ्रीका से, अपने घर से अमेरिका लाया जाता था, उनसे ज़बरदस्ती काम करवाया जाता था, उनको स्लेव बना के रखा जाता था। तो ये सब कुछ कुछ चीज़ें इन्होंने अपनी पोएम्स के माध्यम से बताई हैं। अब नेक्स्ट राइटर हैं एडवर्ड टेलर। एडवर्ड टेलर एक फार्मर थे जो रिलीजियस फ्रीडम के लिए अमेरिका आए थे।
ये मेटाफिजिकल पोएट जॉर्ज हर्बर्ट से इंस्पायर्ड थे, तो ये अपनी पोएम्स वैसे ही लिखते थे जैसे एक मेटाफिजिकल पोएट लिखता है। बहुत सारे कॉन्सीट्स का यूज़ करना, एक्सटेंडेड मेटाफर का यूज़ करना। इन्होंने एक टर्म हसवाइफरी को बहुत फेमस किया। इनकी फेमस पोएम्स हैं the ebb and flow, upon a spider catching a fly, upon wedlock and death of children. 1682 में इन्होंने एक वर्क पब्लिश किया जिसमें 217 पोएम्स थीं और उस वर्क का नाम था preparatory meditation before my approach to the Lord suppers. ये उस समय के प्रोलिफिक राइटर में से एक थे। EARLY AMERICAN writers में सिर्फ हमें इतना ही याद रखना है, इम्पोर्टेंट राइटर्स और उनके इम्पोर्टेंट वर्क्स। बहुत कम ऐसे वर्क्स हैं जिनके बारे में हमको डिटेल में पढ़ना है, तो हमें सिर्फ राइटर और उनके वर्क्स के बारे में पढ़ना है। अब नेक्स्ट राइटर हैं Cotton Mather. Cotton Mather grand child थे एक रिलीजियस लीडर और फर्स्ट जनरेशन इमिग्रेंट की। इन्होंने 400 से ज़्यादा पब्लिकेशन की। इनके इम्पोर्टेंट वर्क हैं द Christian philosopher, बॉनिफेशियस और essays to good, the Negro Christianist, Indian Christiana. Next writer हैं सारा कैम्बेल नाइट और इनका इम्पोर्टेंट वर्क है the journals of madam Knight. Next writer हैं विलियम वेड ऑफ वेस्टोवर। इनका वर्जीनिया में बहुत बड़ा फार्म था और ये 1726 में यहाँ सेटल हो गए थे परमानेंटली। इन्होंने लिखे थे work the correspondence of three William Wades, the history of dividing line between Virginia and North Carolina. Next writer हैं एबनेजर कुक। ये एक प्लांटर थे और टोबैको मर्चेंट थे। इन्होंने बहुत सारी पोएम्स लिखी हैं, लेकिन ये सटायरिकल पोएम के लिए फेमस थे। इनका इंपॉर्टेंट वर्क है द शॉर्ट वीट फैक्टर और a voyage to Maryland. Next writer हैं एलिजाबेथ एसब्रिज। एलिजाबेथ अमेरिका अपने मास्टर के साथ आई थी। वो उन्हें बहुत अच्छा आदमी समझती थी, लेकिन जब वो अमेरिका आए तो उसकी क्रूएलनेस का पता चला। फिर उन्होंने एक मैन से शादी की जो उनकी डांसिंग पसंद करते थे, लेकिन जब इन्होंने क्वेकर रिलीजन को एम्ब्रेस किया तो एलिजाबेथ ने डांसिंग करना बंद कर दिया और उनके हस्बैंड उससे बहुत गुस्से में और डिसअपॉइंटमेंट में रहते थे और उसको बहुत मारते थे। ये सब उनके हस्बैंड के मौत के बाद ही बंद हुआ।
एलिजाबेथ ने एक वर्क लिखा है, some account of the four part of life of Elizabeth Asbridge written by her own hands many years ago. अब इसमें एक चीज़ आई क्वेकर। क्वेकर क्या होता है वो समझते हैं। क्वेकर कुछ ग्रुप था लोगों का, उन्होंने एक ग्रुप बनाया था रिलीजियस सोसाइटी ऑफ फ्रेंड्स। इसमें ये सब लोग प्रोटेस्टेंट थे और ये लोग बिलीव करते थे ह्यूमन एबिलिटीज़ में और ये मानते थे कि हर इंसान के अंदर गॉड का एग्जिस्टेंस है और धीरे धीरे ये क्वेकर्स के नाम से फेमस हो गए। अब नेक्स्ट राइटर हैं जॉन वूलमैन। ये भी एक क्वेकर थे। इन्होंने एक बुक पब्लिश की जर्नल, जो सोसाइटी ऑफ फ्रेंड्स ने ही पब्लिश कराई। इन्होंने इसमें डिस्कस किया है कि कैसे इन्होंने अपना प्रोफेशन फार्मिंग का छोड़ दिया और एक मिशनरी बन गए, तो उनको क्या-क्या प्रॉब्लम्स आई, ये सब इन्होंने अपनी बुक जर्नल में लिखा है। नेक्स्ट राइटर हैं जॉनथन एडवर्ड्स। इनके फादर ग्रैंडफादर दोनों क्लर्जीमैन थे और ये भी एक क्लर्जीमैन थे। उन्होंने अपने एक्सपीरियंस शेयर किए हैं कि कैसे ये जगह जगह घूमते थे और लोगों को कन्वर्ट करते थे, क्या एक्सपीरियंस इनके थे कन्वर्सन के समय, ये सब इन्होंने अपने वर्क्स में लिखे हैं। इनके वर्क हैं a faithful narrative of surprising work of God, a treatise concerning religious affection, the great Christian doctrine of original sin defended, two dissertations, sinner in the hand of angry God. He gave many religious sermon stressing on conversion. तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट early American writers. अगले वीडियो में हम रेवोल्यूशनरी अमेरिका के कुछ इंपॉर्टेंट राइटर्स के बारे में पढ़ेंगे। तब तक के लिए good bye and stay connected to mind map literature.